Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम आए हैं dilkusha kothi, जो कि Lucknow के कैंट एरिया में स्थित है। अगर आपको आना है, इसकी टाइमिंग सुबह छः बजे से शाम के छः बजे तक है। तो एक कोठी ये पीछे है, आप देख सकते हैं, इसका निर्माण 1800 से पहले किया गया है। और एक आप मेरे जस्ट इधर दूसरी साइड पे देखेंगे। तो चलिए कोठी को देखते हैं और साथ में इसके डिटेल्स के बारे में बातें भी कर लें।
आप यहाँ आएंगे तो आपको यहाँ पे दो कोठियाँ मिलेंगी। तो जैसे ही हम एंट्री करेंगे तो जो पहली कोठी है ये बाद में बनवाई गई है असल में, और ये बनवाई गई है सन अठारह सौ सैंतालीस से अठारह सौ छप्पन ईस्वी के बीच में, और इसे बनवाया है नवाब वाजिद अली शाह ने अपने शुरुआती वर्षों में शासनकाल के। और ये कोठी जो है वो उत्तर पूर्वी भाग में इस भवन का निर्माण किया गया है। ये सैनिक जो सैन्य अभ्यास रहते थे टुकड़ियों के, उनके सैन्य अभ्यास के लिए बनवाई गई थी। उस टाइम पर अंग्रेज़ों ने सैन्य अभ्यास के कार्य को करने के में आपत्ति प्रकट की थी तथा नवाब को अभ्यास पूर्ण रूप से बंद करने को कहा था, जिसे बादशाह ने पूरी तरह से नकार दिया था। यूरोपीय शैली में निर्मित इस भवन का निर्माण लखौरी ईंटों एवं चूने के मसालों से किया गया है तथा इस पर चूने का मोटा पलस्तर किया गया है। इस भवन के प्रवेश द्वारों का अलंकरण आकर्षक है और ये बहुत ही देखने में भव्य लगता है। अब चलिए हम जान लेते हैं दूसरी जो कोठी है उसके बारे में, जो मेन dilkusha kothi है। जो मेन dilkusha kothi है उसका निर्माण नवाब सादत अली खान ने सत्रह सौ संतानवे से 1814 ईस्वी के शासनकाल में परंपरागत इंग्लिश बरोक शैली में लखौरी ईंटों से करवाया था। इस पर चूने के मसाले से पलस्तर तथा अलंकरण मीन्स डिजाइन किया गया है। नवाब के मित्र ब्रिटिश रेजिडेंट गोर औजली ने इसका प्रारूप मीन्स डिजाइन तैयार किया था। इसकी जो डिजाइन है वो इंग्लैंड में स्थित डेलावल हॉल की छाप मिलती है। यह भवन अवध के नवाबों के लिए शिकारगाह के साथ गर्मियों के लिए आरामगाह भी था। इस कोठी के कोने मीनारों से सुसज्जित थे, जो अभी आपको देखने को नहीं मिलेंगे, पर आगे आपको इसी में एक इमेज हमने ऐड करी है जिसमें आप देख सकेंगे कि उस टाइम पे जो ये कोठी है तो कैसी दिखती रही होगी, जिनमें घुमावदार सीढ़ियाँ भी निर्मित थीं उस समय पर। साथ ही मुख्य प्रवेश द्वार तक पहुंचने के लिए भव्य सीढ़ियाँ निर्मित थीं। जो सीढ़ी हैं वो आज भी आप देख रहे हैं इसमें हैं। तो बहुत सारी चीज़ें पुरानी अभी भी इसमें देखने को आपको मिलेंगी और बहुत सारी चीज़ें आप ये क्योंकि जर्जर हो चुका है इतना, वो आप नहीं देख पाओगे, पर फ़ोटो के साथ आप एक इमेजिनेशन कर सकते हो कि कितना भव्य लगता रहा होगा ये महल। तो इसका जो कालांतरण बाद में नवाब नासिर उद्दीन हैदर के द्वारा 1827 से अठारह ईस्वी में अपनी रुचि के अनुरूप इस महल में परिवर्तन किए गए हैं। इसके उत्तर पूर्वी दिशा में एक अन्य भव्य कोठी के भागवशेष हैं, जिसके मुख्य भाग चित्ताकर्षक हैं। अठारह के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में इसकी प्रमुख भूमिका थी। ब्रिटिश फौजों ने इस कोठी पर कब्जा कर इसे मुख्यालय के रूप में प्रयोग किया। British major general sir Henry Havelock ने पेचिश से पीड़ित होने के बाद 24 नवंबर अठारह को अपनी अंतिम साँसें इसी कोठी में ली। कालांतर में यह भवन प्रयोग में न रहने से निर्जन और जर्जर हो गया है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा इसे स्मारक परिसर को वर्ष 1920 से संरक्षित स्मारक के रूप में अपनाया गया है, जिसके द्वारा निरंतर इसका संरक्षण कार्य किया जा रहा है।
इस परिसर में दो ब्रिटिश सैन्य अधिकारियों की समाधियाँ भी हैं, जो अठारह में जिनकी मृत्यु हुई थी। तो हमें ये भी जानना चाहिए कि यहाँ पे किनकी किनकी समाधियाँ स्थित हैं और क्या क्या है इस परिसर में। ये सारी चीज़ें हमें जाननी चाहिए और आके यहाँ पे एक बार विज़िट ज़रूर करिए। अगर अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you so much.